हेलो फ्रेंड्स वेलकम है आपका मेरे चैनल हेल्थ अड्डा 24-7 में एक स्वस्थ शरीर के लिए लीवर का हेल्दी होना बेहत जरूरी होता है क्योंकि यह हमारे बॉड़ी के सबसे महत्पूर अंगों में से एक हैं जो शरीर में खाना पचाने में एहम भूमिका निभाता है जब लीवर ठीक से काम कर रहा होता है तो इससे आपकी इम्म्यूनिटी भी बढ़ती है फ्रेंड्स लीवर में अगर थोड़ी सी भी कमी हो जाए या फिर यह कमजोर पढ़ जाए तो शरीर के कई काम रुख जाएंगे जो गंभीर बिमारियां भी पैदा कर सकते हैं अब ब बोड़ी में खाना पचाने से लेकर पित बनाने तक का काम करता है लीवर शरीर को इंफैक्शन से लड़ने ब्लट सुगर को कन्ट्रोल करने सरीर से विशैले पधार्थों को निकालने संद्रॉप करने है अछ थोज ब्लड करने का भी इसी में लीवर नहसीं नहों हैं भी जारूरी है लीवर को हेल्दी बनाने के लिए इन पांच खादिपदार्थों का सेवन करें नमबर वन लहसुन जिनका लीवर कमजोर है उन्हें लहसुन जरूर खाना चाहिए लहसुन खाने से लीवर में मौजूद एंजाइम्स एक्टिव हो जाते हैं जिससे लीवर क्लीन रहता है लहसुन से लीवर स्ट्रॉंग बनता है नमबर टू नीमबू नीमबू भी लीवर के लिए फायदे मन है नीमबू में डी लिमोनेने नाम का तत्व पाया जाता है जो लीवर की कोशिकाओं को एक्टिव करता है इससे लीवर क्लीन होता है रोजाना नीमबू पानी पीने से शरीर को बहुत फाइदा मिलता है नमबर 3 चुकंदर लीवर की क्लीनिंग और लीवर को हल्दी बनाने के लिए चुकंदर खाएं चुकंदर में बीटा कैरोटीन होता है जो लीवर को स्टीमुलेट करने का काम करता है इससे लीवर के काम करने की कैपसिटी में सुधा कर आता है नमबर फोर हल्दी फ्रेंट लीवर को क्लीन करने के लिए हल्दी का यूज करें इससे लीवर को डिटॉक्सिफाई करने में मदद मिलती है साध ही वसा को पचाने में भी मदद करता है आप एक चमच हल्दी पाउडर को एक गिलास पानी में मिला लें अब इस पानी को बॉइल कर लें और फिर पी लें नमबर सिक्स ग्रीन टी लीवर को मजबूत बनाने के लिए आप रोजाना ग्रीन टी पीएं इससे फैट कम होता है और बॉडी डिटॉक्स होती है बेहद लाभकारी है आप इसका जूज भी पी सकते हैं लीवर को मजबूत बनाने के लिए पपीता काफी कारगर साबित हो सकता है पपीता लीवर को डिटॉक्सिफाई करने में भी सक्रिय रूप से काम करता है इसके लिए आप हपते में कम से कम दो बार इसे जरूर खाएं तो फ्रेंड्स थैंक्स फॉर वाचिंग माई वीडियो ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर दें तो मिलते हैं हम नेस्ट वीडियो में